जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अक्टूबर माह के तीसरे सप्ताह के बारे में, यानी 15 अक्टूबर से 21 अक्टूबर 2022 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा, इस सप्ताह में कौन ग्रह कहाँ स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा, ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। सबसे पहले बात करें इस सप्ताह में ग्रहों की स्थिति के बारे में, तो इस सप्ताह में तीन ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे। तो ग्रहों की स्थिति के हिसाब से यह सप्ताह आपके लिए बेहद खास होगा। सप्ताह की शुरुआत में मंगल आपके छठे भाव में विराजमान होंगे और 16 अक्टूबर को मंगलदेव वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में गोचर कर आपके सप्तम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे। तो इस दौरान जो लोग साझेदारी के कार्य से जुड़े हुए हैं उन्हें अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, लेकिन यहाँ मंगलदेव आपकी वाणी को उग्र करेंगे, यानी आपके अंदर आक्रामकता देखने को मिलेगी, जिससे कई बार आपकी वाणी सामने वाले को आहत कर सकती है। तो ऐसे में अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। इस दौरान विदेशी स्रोतों से आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। जो लोग विदेशी कंपनियों से जुड़े हुए हैं, आयात निर्यात के कार्य से जुड़े हुए हैं, उन्हें अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा और जीवन साथी के माध्यम से भी धन लाभ होगा। जो लोग अविवाहित हैं, विवाह के प्रस्ताव आने की संभावना होगी। इस दौरान आपका व्यक्तित्व प्रभावशाली होगा, स्वभाव में आक्रामकता देखने को मिलेगी, कुछ परिवर्तन होगा। बुधदेव आपके दसम भाव में यानी कैरियर और व्यवसाय के भाव में मार्गी अवस्था में होंगे, जो आपको कैरियर में, व्यवसाय में अच्छे मुकाम हासिल करने में मदद करेगा। और यहाँ इनकी दृष्टि आपके चतुर्थ भाव पर होगी, जिससे परिवार में खुशियों का आगमन होगा। इस दौरान आपको वाहन सुख भी प्राप्त होगा, प्रॉपर्टी में किया गया निवेश अच्छा फायदा देने वाला होगा, पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे। देवगुरु बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में वक्री अवस्था में होंगे, जिनकी दृष्टि आपके कैरियर और व्यवसाय पर होगी, तो ऐसे में अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी।
और अपने व्यवसाय में विस्तार करने के लिए यह समय आपके लिए शुभ साबित होगा। यदि आप किसी नई प्लानिंग पर, नई योजना पर कार्य कर रहे हैं तो वहाँ भी सफलता प्राप्त होगी। सप्ताह की शुरुआत में शुक्रदेव बुध की राशि कन्या में विराजमान होंगे और दसम भाव में बुध के साथ युति कर लक्ष्मी नारायण योग बनाएँगे। तो यह समय धन लाभ के लिए काफ़ी शुभ होगा। और 18 अक्टूबर को शुक्रदेव बुध की राशि से निकलकर अपनी स्वयं की तुला राशि में गोचर कर जाएँगे और आपके लाभ भाव में विराजमान होंगे। तो शुक्र की यह स्थिति काफ़ी मज़बूत होगी, क्योंकि जब कोई ग्रह अपने घर में विराजमान होता है तो वह बलशाली होता है, बली होता है और सकारात्मक परिणाम देने वाला होता है। तो ऐसे में लाभ के अच्छे अवसर आपको मिलेंगे। कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी। रुके हुए कार्य बिना किसी व्यवधान के पूर्ण होंगे। परिवार में सुख शांति बनेगी। और शुक्रदेव प्रेम और सुख के कारक हैं तो यह समय प्रेमियों के लिए भी काफ़ी शुभ साबित होगा। आपसी संबंधों में मजबूती आएगी, पारिवारिक रिश्तों में सुधार आएगा, पुराना चला आ रहा विवाद खत्म होगा, आपसी भाईचारा, आपसी प्रेम भाव बढ़ेगा और परिवार के सभी लोग खुश नज़र आएँगे। शनि आपके द्वितीय भाव में, यानी धन भाव में, वक्री अवस्था में रहेंगे। सप्ताह की शुरुआत में सूर्यदेव आपके दसम भाव में बुध के साथ बुद्धादित्य योग का निर्माण करेंगे तो यह समय छात्रों के लिए बेहद खास होगा। कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा, जिससे परिवार में खुशी का माहौल होगा। और 17 अक्टूबर को सूर्यदेव तुला राशि में गोचर कर आपके लाभ भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे। राहु आपके पंचम भाव में विराजमान होगा और केतु आपके एकादश भाव में, यानी लाभ भाव में सक्रिय अवस्था में होगा। बात करें सप्ताह के प्रमुख योगों के बारे में और दिनों के बारे में। सप्ताह की शुरुआत में रवि योग का निर्माण होगा, यानी 15 अक्टूबर को रवि योग बनेगा और 16 अक्टूबर को रवि योग और गज केसरी योग, दो महत्वपूर्ण योगों का निर्माण होगा। यह समय खरीदारी के लिए, नया कार्य शुरू करने के लिए काफ़ी शुभ साबित होगा। 17 अक्टूबर को तुला संक्रांति होगी, यानी सूर्य का गोचर होगा और इस दिन अहोई अष्टमी का त्योहार होगा और यह त्योहार त्रिपुष्कर योग में बनेगा। त्रिपुष्कर योग के बनने से अहोई अष्टमी का महत्व और भी बढ़ जाएगा, तो यह समय काफ़ी शुभ साबित होगा। 18 अक्टूबर को सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण होगा और सप्ताह के अंतिम दिन, यानी 21 अक्टूबर को रमा एकादशी होगी, जो कि भगवान विष्णु को समर्पित होती है। बात करें सप्ताह में चंद्रमा की स्थिति के बारे में तो सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपके सप्तम भाव में गोचर करते हुए अष्टम और नवम भाव में गोचर करेगा। यानी सप्ताह में चंद्रमा तीन भावों में, तीन घरों में संचरण करेगा। और सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा और मंगल की युति आपके सप्तम भाव में होगी और इन दो ग्रहों की युति काफ़ी शुभ होती है। तो ऐसे में इन दो ग्रहों का सप्तम भाव में होना साझेदारी में अच्छे लाभ के अवसर देगा। अविवाहित लोगों के विवाह के योग बनेंगे और विदेशी स्रोतों से धन प्राप्ति की संभावना रहेगी। लेकिन मंगल यहाँ आपके अंदर क्रोध भी देंगे तो ऐसे में अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। बात करें जब चंद्रमा आपके अष्टम भाव में होगा तो इस दौरान बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे और यहाँ चंद्रमा की पूर्ण दृष्टि आपके धन भाव पर होगी, जिससे आपकी वाणी भी प्रभावित होगी और परिवार में रिश्तों में सुधार होगा। धन आगमन के नए रास्ते मिलेंगे और आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी मज़बूत होगी। सप्ताह के अंत में जब चंद्रमा आपके नवम भाव में होगा तो भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। गुरुजनों का, घर में बड़ों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। धर्म कर्म के कार्यों में आपकी रुचि होगी। समाज में आपकी अच्छी प्रशंसा होगी, अच्छी पहचान बनेगी। इस दौरान किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बनेंगे और आपके पराक्रम में भी वृद्धि होगी। भाई बहनों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। परिवार में यदि कोई पुराना विवाद चला आ रहा है तो वो भी खत्म होगा, आपसी रिश्तों में सुधार देखने को मिलेगा। इस सप्ताह में ग्रहों की स्थिति आपको मजबूती प्रदान करेगी। भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा। धन संबंधी सभी समस्याएँ खत्म होंगी और आर्थिक स्थिति में मजबूती देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।